हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, अच्छे रहें, स्वस्थ रहें, अपनी सेहत का ध्यान रखें। और बात करते हैं पराठों की। यार आप कहोगे पराठे बनाती रहती जब देखो, क्या करूँ, मुझे सर्दियों में पराठे बहुत ज़्यादा पसंद है और सर्दियों में तो हम इतनी वैरायटीज़ बना सकते हैं पराठों की कि बस पूछो मत। तो आज जो पराठे बनाने जा रहे हैं उसे बनाते हुए देखने में भी और बनाने में भी बच्चों को भी बड़े मज़े आएंगे। तो सबसे पहले हम गोल चपाती बेल लेंगे और उसके ऊपर लगाएंगे हम देसी घी। सर्दियों में देसी घी हमें ज़रूर खाना चाहिए। तो इसके ऊपर लगाया देसी घी और उस फिर उसके ऊपर डाला हमने सूखा आटा। सूखा आटा पूरी रोटी के ऊपर डस्ट कर देंगे अच्छे से, कुछ भी बीच में छूटना नहीं चाहिए। अब इसके ऊपर डालेंगे हम अपना फ्रेश, सभी की किचन किचन गार्डन होगा छोटा मोटा, तो उसी में से लीजिए अपना फ्रेश धनिया, उसको बारीक कट कीजिए तो फ्रेश धनिए की खुशबू ही अलग होती है। और उसके बाद डालेंगे हम हरी मिर्ची, उसे भी हम बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे साबुत जीरा। अब इस रोटी के बीच से लगाएंगे हम कट और अब होता है अपना जादू स्टार्ट। आइसक्रीम याद आ गई ना भाई, तो आइसक्रीम के कोन की तरह हम इसे फोल्ड करते जाएंगे। ये गोल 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 घुमाते जाओ। इसे हम पूरा राउंड कर देंगे। इसको बनाने में भी बड़े मज़े आते हैं। बच्चा बनाते हुए देखेगा ना तो सोचेगा यार मम्मा मुझे भी ट्राई करने दो। ये देखिए, इसको राउंड करते करते जो बीच में जगह रह जाती ना, उसी से हमारी लेयर बनती है फिर। और इसके ऊपर सूखा आटा हम और डस्ट करेंगे ताकि बीच में जो गैप रह गया उसके अंदर भी आटा चला जाए और उसी से हमारी जो लेयर्स होंगी वो खुलेंगी अच्छे से। अब इसको बेल कर डाल देंगे हम तवे के ऊपर। आँच तेज नहीं होनी चाहिए क्योंकि Paratha जल सकता है और जला हुआ Paratha कड़वा कड़वा लगता है। ये प्रोसेस दोबारा से देख लीजिए। ये हमारा बन गया कोन। एक गुलाब की सी शेप आ जाती है इसमें, जैसे कि गुलाब का फूल होता है। और ये हमने सूखा आटा डस्ट किया, अच्छे से इसे हथेली से दबाया, प्रेस किया, राउंड शेप दी। और ये देखिए, ये हमारी ग्रीनरी दिख रही है ना आपको। अरे भाई, सर्दियों में जो धनिया आता है उसकी तो बात ही अलग होती है और अपने घर में लगाया हुआ धनिया उसकी तो खुशबू पड़ोसियों तक जाती है। और जब तक हमारा होता है Paratha तैयार, तब तक हम अपनी bna लेते हैं चाय। मेरी तो बस चाय Paratha फेवरेट है, बचपन से मैं यही खाती आई हूँ। <laughs> आप लोगों को जो अच्छा लगे उसके साथ आप ट्राई कीजिए। और ये Paratha तो ऐसा है कि इसे बस वैसे ही सूखा खा सकते हैं हम, क्योंकि इसमें हरी मिर्ची है और जो मसाला डालना चाहे वो डाल सकते हैं आप। ये देखिए हमारा हरा भरा सा Paratha तैयार हो गया।
इसकी जो लेयर्स होती हैं उसकी वजह से ये बिल्कुल थिन Paratha होता है एक तरह से। एक एक लेयर जो होती है वो बिल्कुल थिन होती है। आप खोल के देख सकते हैं इसे अच्छे से और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। धनिए की खुशबू इसकी अलग से होती है। तो इसे तो हाँ आप अगर किसी को टेस्ट करने के लिए देंगे ना, वो टेस्ट करते करते इतना खा जाएगा <laughs> कि पता भी नहीं चलेगा। ये हमारा Paratha सिक चुका है। अब मैं दिखाती हूँ आपको, देखने में कितना सुंदर लग रहा है। और ये देखिए, ये इसकी लेयर बिल्कुल अलग अलग खुल गई है। देख सकते हैं आप धनिए की पत्ती। और ये देखिए हमारा Paratha कितना क्रिस्पी लग रहा है। बीच में Duggu कह रहा है, मुझे भी Paratha दे दो। इसके लिए माफ़ी चाहती हूँ मैं। <laughs> तो मैं तो खाती हूँ भैया अपना Paratha जल्दी से। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।